नमस्ते दोस्तों, मैं सुनीता Suni's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मुंबई में सबसे ज़्यादा फेमस है vada pav और उसके बाद सबसे ज़्यादा फेमस है भजिया पाव, यानी कि बटाटा भजी और पाव। तो बहुत ही लोग इसे ज़्यादा पसंद करते हैं। शाम के वक्त बारिश में गर्मा गर्मा भजिया पाव और चाय मिल जाए तो बात ही कुछ और होती है। तो आज हम बनाने वाले हैं भजिया पाव। तो चलिए करते हैं इस रेसिपी की शुरुआत। उसके लिए एक आलू मैंने यहाँ पर इसके पतले पतले स्लाइस कट कर लिए हैं। हमें आलू को ना ज़्यादा पतला करना है और ना ही ज़्यादा मोटा इसके पीसेस रखने हैं। यहाँ पर एक बाउल में मैंने आधा कप बेसन, एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पर हल्दी, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वादानुसार नमक ऐड किया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करते हुए पानी ऐड करेंगे और इसका एक गाढ़ा घोल बना लेंगे। घोल हमें ना ज़्यादा पतला रखना है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा, एकदम मीडियम कंसिस्टेंसी वाला हमें घोल चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं घोल बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो मैंने इसे अच्छे से बारीक काट कर धो लिया था साफ़, क्योंकि बारिश हो रही है तो थोड़ी सी मिट्टी के कण रह जाते हैं ना, तो हरा धनिया को धोना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो हमने इसे अच्छे से धो लिया है। अब जो आलू के पीसेस हमने कट करके रख लिए थे वो हम इसमें ऐसे डिप करेंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये भजिया खाने में। तो चलिए हम अब इनसे फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में मीडियम हीट में मैंने तेल को गर्म कर लिया था। हमें इसे बेसन में ऐसे डिप करना है और तेल में फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर लो फ्लेम पे, मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें इसे तीन से चार मिनट तक अच्छे से गोल्डन होने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए, इसीलिए हमें आलू के स्लाइसेस को ज़्यादा मोटा नहीं कट करना है, नहीं तो ये कच्चे ही रह जाएँगे। तो यहाँ पर हमने एकदम पतले स्लाइस कट कर लिए थे, इसे अच्छे से फ्राई कर लिया। आप देख सकते हैं कलर बहुत बढ़िया आ चुका है। इसे हमने टिश्यू पेपर पर निकाल लिया है ताकि एक्स्ट्रा ऑयल ऑब्जॉर्ब हो जाए। अब यहाँ पर हम बनाने वाले हैं चूरा, जिससे कि भजिया पाव में ज़्यादा क्रंचीनेस आता है। तो ये मुंबई में बहुत ही ज़्यादा फेमस है चूरा पाव। लोग सिर्फ चूरा पाव भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं खाने के लिए। तो यहाँ पर भजिया पाव के साथ हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा क्रंचीनेस के लिए यहाँ पर चूरा बनाया है मैंने। तो ये मैंने चम्मच से ऐड करके बनाया है। नॉर्मली इसे ना ऐसे हाथों से बनाते हैं, तो मैं आपको बताती हूँ। देखिए बिल्कुल ऐसे ही बेसन का जो घोल होता है उसे हाथों में लेते हैं और ऐसे ही इसे छोड़ देते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही क्रंची फील होता है जब हम भजिया पाव खाते हैं इसमें। तो ये भी हमने साथ में बनाकर तैयार कर लिया है। इसी की चटनी भी बनाते हैं। इसी में हम लहसुन और लाल मिर्च नमक ऐड करके इसकी चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने चटनी ऑलरेडी बना के रख ली है। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चूरे की पहले चटनी ऐड कर ली है पाव पे। तो साथ में हमने जो चूरा बना के रख लिया था ना बेसन का, वो इसमें ऐड कर लिया है। तो ये देखिए बहुत ही क्रंची फील होता है और बहुत ही टेस्टी भी लगता है। साथ में हम यहाँ पर भजिया ऐड कर लेंगे और फिर से थोड़ा सा ऊपर से यहाँ पर मैंने चूरा ऐड कर लिया है। और मिर्ची तो जाएगी जाएगी, बिना मिर्ची के vada pav और भजिया पाव में टेस्ट ही नहीं आता है। तो ये देखिए हमारा गर्मा गर्म भजिया पाव बनकर तैयार है। साथ में हमने इसमें चाय के साथ सर्व कर लिया है। तो शाम के वक्त बारिश में भजिया पाव और गर्मा गर्म चाय मिल जाए तो आहा, मज़ा ही आ जाता है। तो कैसी लगी आज की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगली ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। धन्यवाद।